गुड मॉर्निंग friends, आज के पैसेज का टॉपिक है मदर टेरेसा। यह एक English का पैसेज है, इसको हम वर्ड टू वर्ड Hindi में Translate करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज की डेट है सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई 2023। चलिए, topic is Mother Teresa. Mother Teresa ये नाम हो गया, नाम मीन्स आपका नाउन हो गया। मदर टेरेसा इज है ए एक पर्सनैलिटी। पर्सनैलिटी का Hindi में उच्चारण अगर इस, इसको हम Hindi में Translate करें तो पर्सनैलिटी को बोलते हैं व्यक्तित्व। है एक व्यक्तित्व दैट जो सेंड्स भेजता है, भेजता है संदेश, द मैसेज, संदेश ऑफ का, संदेश का, humanity to the world. Humanity, humanity का अर्थ होता है मानवता, टू द वर्ल्ड विश्व को। तो ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस हो गया। देखिए, मदर टेरेसा है एक व्यक्तित्व जो भेजता है संदेश विश्व को मानवता का, विश्व को मानवता का संदेश भेजता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर आगे हमारे दोबारा मदर टेरेसा जो कि एक नाउन है, लिव्ड जीती थी, जीती थी most of her life, most of अधिकांश, अधिकांश, हर लाइफ, हर लगेगा क्योंकि शी इज फीमेल तो हर लगेगा, हर अपनी लाइफ अर्थात जीवन, जीती थी अधिकांश अपना जीवन, अपनी जीवन। Serving the poor, serving the poor, serving का अर्थ होता है सेवा करना, की सेवा या सेवा करना, सेवा करना। अब सेवा किसकी करना? पुअर की एंड द सिक की। देखिए यहाँ पर भी द लगा है और यहाँ पर भी द लगा है, अर्थात गरीब अलग है और बीमार अलग है। अगर मान लीजिए यहाँ पर आपका द पुअर एंड सिक होता और ये द यहाँ पर नहीं होता ऐसे होता आपका छुपा हुआ होता, नहीं होता। तो अर्थात ये जिनकी सेवा कर रही हैं वो गरीब भी है और वही व्यक्ति वही व्यक्ति बीमार भी है, तो वो एक ही व्यक्ति हो जाता। लेकिन उस दो व्यक्तियों को अलग-अलग बताने के लिए इन्होंने यहाँ पर भी द लगाया है और यहाँ पर भी द लगाया है, ताकि इससे ये क्लियर हो जाए कि उन्होंने गरीबों की सेवा करी और उसके अलावा उन्होंने बीमारों की सेवा भी करी, और वो दोनों अलग-अलग भी हो सकते हैं और वो अलग-अलग है। तो द यहाँ पर भी आएगा और द यहाँ पर भी आएगा। तो द पुअर गरीब, द सिक एंड का हो जाएगा आपका और, और द सिक बीमारों। She is known across the world, उन्हें देखिए अब शी का उपयोग हुआ है, शी एक प्रोनाउन है जो नाउन की जगह पर इस्तेमाल होता है। शी यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है मदर टेरेसा को, यह बात कर रहा है मदर टेरेसा की। अगर आप यहाँ बोलेंगे Mother Teresa is known across the world as mother, तो वो भी आपका करेक्ट है। बट होता क्या है कि हमें नाउन को बार बार ना बोलना पड़े उसकी जगह, इसलिए हम नाउन की जगह प्रोनाउन का इस्तेमाल करते हैं, तो हम शी का इस्तेमाल करेंगे। She is known across the world as mother. She उन्हें जाना जाता है, इज नोन जाना जाता है, अक्रॉस द वर्ल्ड दुनिया भर में, दुनिया भर में, दुनिया भर में। और क्या जाना जाता है? As a mother, mother, Mother Teresa, mother मतलब माँ ही होता है, तो मदर टेरेसा। आगे बढ़ते हैं। She again she is a pronoun, was थी, she was born, she was born उनका जन्म, बॉर्न का हो जाएगा आपका जन्म, और वॉज है पास्ट टेंस बात कर रहा था, हुआ था, हुआ था, कब हुआ था जी? 26 अगस्त 1910 में, 26 अगस्त 1910 में। शी अगेन प्रोनाउन, वह, वॉज थी, ए एक, नॉन इंडियन गैर भारतीय, गैर भारतीय। After knowing about the sufferings, after knowing जानने के बाद, जानने के बाद, अबाउट द के बारे में, के बारे में, द सफरिंग्स, द सफरिंग्स होता है कष्टों को, कष्टों दे ऐसे ना कष्टों, और पेन्स, पेन्स का अर्थ होता है दर्द, of people of India, of people of India Bharat के लोगों के, भारत के लोगों के। तो जानने के बाद के बारे में, मतलब ये जानने के बाद कि जो भारत के लोग हैं वो कष्ट में हैं और दर्द में हैं, ये जानने के बाद कॉमा शी डिसाइडेड, उन्होंने निर्णय लिया, उन्होंने, शी उन्होंने, डिसाइडेड निर्णय लिया, टू स्टार्ट शुरू करना, शुरू करना, अ मिशन, अ मिशन, मिशन आप कह सकते हैं उद्देश्य, उद्देश्य, टू सर्व के लिए, सेवा करने के लिए, सेवा करने के लिए, to serve, to serve, serve का अर्थ होता है, सर्व का मतलब होता है सेवा करना, सेवा एंड और, तो उन्होंने डिसाइड किया सेवा करने के लिए, और हेल्प, हेल्प का होता है मदद करना, मदद करना, द पुअर किसकी, गरीब, और हेल्पलेस, हेल्पलेस होता है मजबूर, मजबूर, और पीपल हो गए आपके लोग। तो उन्होंने डिसाइड किया वो स्टार्ट करेंगे मिशन टू सर्व, मतलब सेवा करने के लिए और मदद करने के लिए गरीबों की और मजबूर लोगों की। टिल तक, हर अपनी, लास्ट आखिरी, आखिरी ब्रीथ होता है सांस, अपनी आखिरी सांस तक, शी वह या उन्होंने, उन्होंने कंटिन्यूड जारी रखा, जारी रखा, हर सर्विस अपनी सेवाएँ, अपनी सेवा, सेल्फलेसली निस्वार्थ, निस्वार्थ, निस्वार्थ जारी रखी अपनी सेवाएँ अपनी आखिरी सांस तक। She has been awarded, she has been awarded, उन्हें किया गया, हैज़ बीन किया गया, अवॉर्डेड अर्थात सम्मानित, उन्हें किया गया सम्मानित। अब किससे सम्मानित किया गया? दी भारत रत्न, यह अवार्ड है भारत रत्न से, और The Nobel peace prize, ये भी आपका जो है अवार्ड का नाम है, नोबल शांति का पुरस्कार। फॉर किसके लिए? फॉर के लिए हर उनकी नोबल डीड्स, नोबल डीड्स नेक कार्य। अब फिर से आ जाते हैं मदर टेरेसा। देखिए इन्होंने मदर टेरेसा अब इन्होंने नाम लिखा है। अगर ये इसकी जगह प्रोनाउन यूज़ करती है, एक नाउन है, इसकी जगह प्रोनाउन अगर यूज़ करते कहते शी, तो she remains an inspiration to millions of peoples, तो ये भी ठीक है। बट इन्होंने नाम लिख दिया मदर टेरेसा, तो ये भी ठीक है। रिमेन्स, रिमेन्स का अर्थ होता है बनी हुई, एन इंस्पिरेशन एक प्रेरणा, एक प्रेरणा, टू के किसके लिए? मिलियंस ऑफ पीपल, लाखों लोगों के लिए, लाखों लोगों के लिए इंस्पिरेशन बनी हुई है। कौन बनी हुई है? मदर टेरेसा। देखिए अभी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स जो हमारे इस पैसेज में आए हैं हम उनको एक बार देख लेते हैं। जैसे कि सबसे पहला वर्ड आया है पर्सोनैलिटी, दूसरा आपका वर्ड है ह्यूमैनिटी, तीसरा आपका वर्ड जो है आया है सर्विंग, चौथा आपका वर्ड है सफरिंग। ये सभी वर्ड आपके ऊपर पैसेज में आए हैं। फिर आपका सर्विंग हो गया आपका, फिर है सेल्फलेस, सेल्फलेस। उसके बाद आपका एक वर्ड आया है इंस्पिरेशन। इस पूरे पैसेज में ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, personality, humanity, serving, surf, suffering, selfless, inspiration. चलिए वैसे आप कोशिश कीजिए कि आप इस वीडियो को दोबारा देखें और इन वर्ड्स का मीनिंग निकालें, लेकिन आपकी हेल्प करने के लिए, आपकी अभी मदद करने के लिए मैं इनको लिख देता हूँ। पर्सनैलिटी का हिंदी में अर्थ होता है व्यक्तित्व। पर्सनैलिटी हिंदी में होता है व्यक्तित्व। ह्यूमैनिटी का अर्थ होता है मानवता, मानवता। सर्विंग का अर्थ होता है सेवा। सफरिंग का अर्थ होता है कष्ट, सेल्फलेस, सेल्फलेस का अर्थ होता है निस्वार्थ, बिना किसी स्वार्थ के, निस्वार्थ। इंस्पिरेशन का अर्थ होता है प्रेरणा। तो देखिए दोस्तों, आज का हमारा पैसेज जो मदर टेरेसा के ऊपर था पूरा कंप्लीट हो गया है। जो लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।